अस्सलामुअलैकुम, welcome to Student Tube. आज की इस वीडियो में हम I.COM Part 1 बुक हम फॉलो कर रहे हैं Shahid Jamal की। चैप्टर नंबर है 2, Ratio Proportion and Percentage, exercise है 2। क्वेश्चन है हमारा आज का 2.29, find the ratio of x is to y in the equation 6x square minus 23xy plus 20y square is equal to 0। तो इसमें हम फैक्टराइजेशन का मेथड यूज़ करेंगे। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आपने मैट्रिक में पढ़ा होगा। तो सबसे पहले हम इस इक्वेशन को लिखते हैं जो कि है six x square minus twenty three x y plus twenty y square is equal to zero. अब यहाँ पर सिक्स एक्स स्क्वायर इसी तरह से रहा, minus twenty three x y है तो इसे हम कर देंगे माइनस का एट एक्स वाई माइनस का फिफ्टीन एक्स वाई प्लस का twenty y square is equal to zero, यानी कि ट्वेंटी थ्री को हमने यहाँ पर खोल दिया। आठ के साथ एट एक्स वाई के साथ भी माइनस है और फिफ्टीन एक्स वाई के साथ भी माइनस है, बट दोनों को प्लस करेंगे तो साइन माइनस का आएगा और ट्वेंटी थ्री एक्स वाई आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर कॉमन लेंगे तो यहाँ पर तो यहाँ पर थ्री एक्स को कॉमन लेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स, क्योंकि बाहर एक्स मौजूद है, फिर माइनस, अब बाहर थ्री मौजूद है तो यहाँ पर एट तो हो गया फाइव एक्स वाई। इसी तरह यहाँ पर फोर वाई ब्रैकेट में आ जाएगा two x minus five y is equal to zero ही रहेगा, ठीक है। टू एक्स माइनस, तो यहाँ पर x नहीं आएगा क्योंकि बाहर x तो मौजूद है ना, तो फाइव वाई आएगा, ठीक है। तो two x minus five y common आ गया और three x minus four y आ गया, ठीक है। अब ये इज इक्वल टू ज़ीरो ही है। अब आपके बुक में दो वैल्यूज़ आ रही होंगी क्योंकि एक वैल्यू आएगी two x minus five y के ज़रिए और एक आएगी three x minus four y के ज़रिए। तो ठीक है, पहले हम कर लेते हैं two x minus five y का। तो two x minus five y is equal to zero, तो यहाँ पर two x is equal to minus five y है तो प्लस का फाइव वाई हो जाएगा, फिर एक्स इधर रहा फाइव वाई अपॉन टू हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर y जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहाँ पर आ जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा, तो x upon y is equal to five upon two. तो इस तरह से आपका एक आंसर आएगा x is to y is equal to five is to two, ठीक है। अब सेकेंड इक्वेशन है जो कि है three x minus four y is equal to zero, तो यहाँ पर three x is equal to minus का फोर वाई उधर गया तो हो गया प्लस का फोर वाई। इसी तरह x is equal to four y upon three और यहाँ पर जो y है वो मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ, तो यहाँ पर आकर डिवाइड होगा तो ये हो जाएगा x upon y is equal to four upon three. तो इस तरह से ये हो गया फोर इज़ टू थ्री और x is to y answer, ठीक है। अगला सवाल करते हैं। अगला सवाल है 2.30, what number must be added to each term of the ratio five is to thirty seven to make equal to one three. अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि फाइव रेशो फाइव और थर्टी सेवन इन दोनों में कौन सा एक ऐसा नंबर ऐड करें कि इनका जो रेशो है वो इक्वल हो जाए वन और थ्री के। तो हम यहाँ पर सपोज कर लेते हैं let x be added to five is to thirty seven, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव प्लस एक्स यानी एक्स वो नंबर है क्योंकि फाइव में भी एक नंबर वो प्लस करना है और थर्टी सेवन में भी प्लस करना है, तो फाइव प्लस एक्स, अब इसे रेशो है तो इस तरह से हम इसे डिवाइड में लिख सकते हैं। तो ये हो गया थर्टी सेवन प्लस एक्स, ठीक है। तो एक्स वो नंबर है जो हमें इसमें ऐड करना है। अब ये इक्वल किसकी होगा, वन अपॉन थ्री के, ठीक है। वन इज टू थ्री को हम वन अपॉन थ्री भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पर इसकी हो जाएगी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो यहाँ पर ये फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और प्लस थ्री एक्स हो गया और is equal to thirty seven one ज़ा थर्टी सेवन और प्लस का x हो गया, ठीक है। अब x x वाले एक तरफ कर देंगे और नंबर जो है वो एक तरफ कर देंगे, तो थ्री एक्स माइनस एक्स हो गया क्योंकि प्लस का है यहाँ पर आके माइनस हो गया और थर्टी सेवन माइनस फिफ्टीन हो गया, तो थ्री एक्स में से एक्स गए तो रह गया two x is equal to, इसे माइनस किया तो आंसर आया ट्वेंटी टू, तो x is equal to twenty two upon two, तो टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, इलेवन आंसर, ठीक है। अब है 2.31, if x is to six is equal to y is to two and x minus y is twelve, find x and y। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करके क्वेश्चन दिया हुआ है बट बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सबसे पहले हम यहाँ पर y अपॉन सिक्स कर देंगे इसे जिस तरह से हम करते हैं, और सॉरी x अपॉन सिक्स करेंगे और y अपॉन टू कर देंगे। जिस तरह से हम रेशो को सॉल्व करते हैं, जिस तरह से हम रेशो निकालते हैं उसी तरह से निकालेंगे। तो यहाँ पर ये हो जाएगा two x is equal to six y, so x upon y is equal to six upon two, ठीक है। तो टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर x upon y is equal to three upon one, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या करना है, इसे अगेन मल्टीप्लाई करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करनी है और इसका x की और y की वैल्यू निकालनी है। किस तरह से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, तो सबसे पहले हम एक बार y की भी वैल्यू निकालेंगे और एक बार x की भी निकालेंगे। तो सबसे पहले हम x की निकालते हैं, तो यहाँ पर ये देखें x वन ज़ा x is equal to three y, ठीक है। तो यहाँ पर x की वैल्यू आ गई क्योंकि x is equal to three y। अब y की वैल्यू निकालनी है तो इस थ्री को अगर हम x के पास ले जाएंगे तो y की वैल्यू आ जाएगी, तो हम y is equal to कर देंगे, थ्री मल्टीप्लाई हो रहा था तो y के साथ x के साथ जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो ये दूसरी आ गई y की वैल्यू। अब x और y की वैल्यू को हमने बारी बारी इसमें पुट कर देना है। तो सबसे पहले हम x की वैल्यू पुट करते हैं, तो यहाँ पर है हमारे पास x minus y is equal to twelve, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले फाइंड कर रहे हैं x की वैल्यू, ठीक है। तो हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है तो हम y की वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास x माइनस वाई क्या है हमारे पास x upon three is equal to twelve. तो यहाँ पर हम एलसीएम ले लेंगे, तो नीचे कुछ नहीं है तो थ्री आ गया आप चाहें तो इसे रफ में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आ गया three x minus x one ज़ा एक्स, ठीक है, और minus is equal to twelve, ठीक है। अब यहाँ पर ये हो गया two x upon three is equal to twelve. अब यहाँ पर टू मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पर आकर डिवाइड होगा, थ्री डिवाइड हो रहा है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो x is equal to twelve multiply by three upon two, twelve को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया thirty six upon two, two one ज़ा टू, टू वन ज़ा टू और टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो x की वैल्यू आ गई एटीन, ठीक है। अब हमने निकालनी है y की वैल्यू, तो y के लिए भी हम सेम यही इक्वेशन लेंगे, x minus y is equal to twelve. अब हमने y की वैल्यू निकालनी है तो हम x की वैल्यू पुट करेंगे, तो x है हमारे पास three y minus y is equal to twelve, ठीक है। अब थ्री वाई में से y गया तो रह गया two y is equal to twelve, y is equal to twelve upon two, so y is equal to two one ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सिक्स। तो x is equal to eighteen and y is equal to six answer. तो ये थे आज के तीन क्वेश्चंस। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आए होंगे। मज़ीद क्वेश्चंस के लिए चैनल को करें Subscribe और साथ ही अपने classmates and फ्रेंड्स से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।